केंद्र सरकार के द्वारा लाए गए क्रिसी विधेयक के खिलाफ देश में प्रदर्शन रुका नहीं है और दिल्ली हरियाना पंजाब और पस्चिम उत्तरपरदेश जैसे छेत्रों में इसका व्यापक असर देखने को मिल रहा है वहीं सोमवार सुबह भी देश की राजधानी दिल्ली के दिल कहे जाने वाले राजपत पर बिल के विरोध में गुस्सा देखने को मिला वहीं किसान कानून का विरोध कर रहे कुछ लोगों ने इंडिया गेट के सामने एक ट्रेक्टर को आग के हवाले कर दिया वहीं आग को बुझा कर ट्रेक्टर को वहां से हाटा दिया गया है और पुलिस मामले की छान बेन कर रही है प्राप्त जानकारी के अनुसार सुबह 7 बज कर 15 मिनट से 7 बज कर 30 मिनट के बीच कर्व 15 से 20 संख्या में कुछ लोग किसान बिल के बिरोध में इंडिया गेट के पास एकत्रित हुए और वो अपने साथ एक पुराना ट्रेक्टर लेकर आये थे वही उन्होंने ट्रेक्टर में आग लगाने के बाद जम कर नारे बाजी की वही पुलिस के अनुसार लोग कॉंग्रेस पार्टी जिन्दाबाद के नारे लगा रहे थे वही दमकल विभाग ने ट्रेक्टर की आग बुझाई वहीं अब इस मामले पर पुलिस ने जाच शुरू कर दी है और CCTV की मदद से उन लोगों के चहरे तलासे जा रहे हैं जिन्होंने ट्रेक्टर में आग लगाई थी बदादे कि इस समय पूरे टेस में किसान बिल के विरोध में किसान प्रदर्शन कर रहे हैं वहीं गजट अधिसुचना के अनुसार राष्टपती ने तीन गिभे को मंजुरी दे दी है